बेशक सभी का किस्मत एक जैसा नहीं होता है, लेकिन एक टैरो कार्ड किस्मत बदलने में सहायक हो सकता है। एक सही मार्गदर्शन हमारे भविष्य को उज्जवल बना सकता है। जानिए ओशो टैरो कार्ड के द्वारा KISAMAT CONNECTION और ओशो टैरो कार्ड के मार्गदर्शन मेरे द्वारा सिर्फ और सिर्फ BCN news channel पर। नमस्कार, बीसीएन के सभी दर्शकों को आज हमारा ये भविष्य के कार्यक्रम में स्वागत है। आज हम एक विशेष चर्चा करेंगे कर्म के देवता, न्यायाधीश, दंडाधिपति और नवग्रहों में राजा शनिदेव का आज हम दर्शन, आज हम चर्चा करेंगे। आज के दिन यानी 29 अप्रैल 2022 को शनिदेव मकर राशि से कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और इस मकर राशि से कुंभ राशि में जो शनिदेव प्रवेश किए हैं, इनका अलग-अलग मेष से लेके मीन के राशि वालों को इसका क्या फल मिलता है, कैसा रहेगा, ये हम जानेंगे आज के कार्यक्रम में। पहली बात देखिए, शनिदेव के बारे में एक दो सिर्फ एक दो मिनट बोलना चाहूँगा। शनिदेव न्यायाधीश है, कर्म के देवता हैं और शनिदेव इंसान को, जो भी इंसान इस धरती पे वास करते हैं, उनको उनके कर्मों का हिसाब किताब लेखा जोखा रखते हैं। शनिदेव सबके कर्मों के अनुसार उनको फल देते हैं। साढ़े साती आता है, ढैया आता है, सबको मालूम है, लेकिन सारे लोग जितने भी लोग धरती में बसते हैं उनको अलग-अलग प्रकार के, अलग-अलग लोगों को अलग-अलग प्रकार के फल मिलता है, इसीलिए क्योंकि उन उनके कर्मों के अनुसार उनको फल मिलता है। और शनिदेव ये देखते हैं कि किस इंसान में कितना न्याय धर्म परायण रहते हैं, कितने भक्ति श्रद्धा सेवा मनोभाव से जीते हैं, उसके अनुसार उसको उसको फल देते हैं। और दूसरा कैसा है, शनिदेव दयालु भी हैं, कठोर भी हैं, क्योंकि शनिदेव भगवान शंकर के अंश अवतार हैं, इस कलयुग के राजा हैं, इस कलयुग के देवता हैं। उनके अलावा इस कलयुग को एक सुचारू रूप से चलाने का जिम्मेदारी भगवान शंकर ने उन्हीं को दिया है। यानी उनके अलावा इधर धरती पे दूसरे कोई नवग्रहों में उतना प्रभाव नहीं रखता इस कलयुग में जितने शनिदेव रखते हैं। आप शनि बाहर देखिए दुनिया में, हमारे हिंदुस्तान में जितने शनिदेव के शनि ग्रह के मंदिर हैं, शायद ही कोई दूसरे ग्रह का मंदिर है। तो ये हमारा एक आज का कार्यक्रम रोचक है, क्योंकि आज शनिदेव के गोचर जो मकर राशि से कुंभ राशि में प्रवेश किए हैं शनिदेव, इसके बारे में हम भिन्न भिन्न अलग अलग राशियों के लिए देखेंगे क्या इसका परिणाम या फल है। पहली बात, पहला राशि है अपना मेष राशि। देखिए, मेष राशि में शनिदेव दशा मकर राशि में थे, मकर राशि से शनिदेव कुंभ राशि में है, कुंभ राशि मेष राशि के लिए ग्यारहवां स्थान है। ग्यारहवें स्थान में शनि का गोचर होने से मेष राशि वाले के बिगड़े हुए काम बनेंगे, नए आयाम मिलेंगे कामकाज के, नए स्रोत मिलेंगे कामकाज के।
उनका जो इनकम है व्यवसाय में जो उनका मुनाफा है वो बढ़ेगा। और मेष राशि वालों के लिए नया कामकाज करना, नए दोस्तों में बैठना और नए कॉन्टैक्ट्स मिलने के योग बनते हैं और उनके जो काम नहीं बन रहे थे आज सुचारू रूप से बनेंगे। मेष राशि वालों के लिए अच्छा रहेगा, बशर्ते अपने तबीयत पे थोड़ा ध्यान देना जरूरी है मेष राशि वाले, क्योंकि लगन में ही राहु का गोचर रहेगा और राहु के ऊपर शनि का गोचर, शनि का दृष्टि रहेगा, नीच का दृष्टि रहेगा, तो उससे थोड़ा सा तबीयत पे थोड़ा सा गलत असर हो सकता है मेष राशि वालों के लिए। बाकी कामकाज हो गया, पैसा हो गया, धन संपत्ति हो गया, यश कीर्ति वगैरह अच्छा रहेगा मेष राशि वालों के लिए। अब दूसरा है अपना वृषभ राशि। देखिए, वृषभ राशि वालों के लिए शनिदेव का गोचर नवम से अभी दशम में हुआ है, तो कामकाज बनेंगे उनके, नए काम मिलने के योग बनते हैं। मकान भूमि संबंधित जो उनके परेशानियां थे वो उनको होने के जैसा, यानी उनका मकान भूमि संबंधी परेशानी था वो परेशानी उनको दूर होते दिखाई देता है। कामकाज के अंदर नए आयाम, नया एक नयापन लाने का योग बनता है और सुदृढ़ रूप से और मेहनत तरीके से काम करने के योग बनते वृषभ राशि वालों के लिए। ये एक इसमें नेगेटिव पॉइंट थोड़ा रहेगा। वृषभ राशि वाले अपने माता को लेकर थोड़ा परेशान हो सकते हैं, माता के स्वास्थ्य को लेकर परेशान हो सकते हैं वृषभ राशि वालों के लिए, ठीक है। और दूसरा कैसा है, अपने जो पार्टनर, लाइफ पार्टनर है या बिजनेस पार्टनर है, उनके प्रति भी थोड़ा सा उनका, थोड़ा सा रुझान कम होना या उनके लाइफ पार्टनर या बिजनेस पार्टनर के साथ संबंध बिगड़ना, लाइफ पार्टनर का तबीयत बिगड़ना, तबीयत के ऊपर असर होने का योग बनता है वृषभ राशि वालों के लिए। इन टोटल ये जो गोचर शनि का दशम स्थान में वृषभ राशि वाले, ये अच्छा रहेगा, लेकिन थोड़ा सा माता के पक्ष के लिए और पत्नी या पति के पक्ष के लिए थोड़ा सा तबीयत संबंधी थोड़ा सा ध्यान रखना जरूरी है। अगला है अपना मिथुन राशि। देखिए, मिथुन राशि वालों के लिए अभी तक का शनिदेव का लगभग तीन साल से शनिदेव का ढैया था। अभी शनिदेव उनको नाना प्रकार के कष्ट वो भोगे हैं, पैसे को लेके, कामकाज को लेके, परिवार को लेके और अपने एक मान प्रतिष्ठा सम्मान को लेके बहुत परेशानी झेला है उन्होंने। लेकिन अभी वो सब कम होगा, उसका जो दुष्प्रभाव है कम होते दिखाई देता है। और शनि का गोचर मकर राशि, मकर राशि से कुंभ राशि में आने की वजह से, कुंभ राशि में शनि का गोचर होने की वजह से उनका जो शैया ढैया था वो ढैया का पीड़ा उनका दूर दूर हुआ है अभी से। लेकिन इसमें एक थोड़ा सा भेद है, कैसा है, अभी शनिदेव जो मार्गी हुए हैं या कुंभ राशि में प्रवेश किए हैं, वो आपको जुलाई तक का शनिदेव कुंभ राशि में रहेंगे, फिर जुलाई से फिर से मकर राशि में वक्री होकर आएंगे शनिदेव। तो वो जो चीज़ है जिसके वजह से थोड़ा सा इनको फिर से ढैया का प्रकोप झेलना पड़ेगा दिसंबर तक का। तो इसके लिए हनुमान जी का पूजा उपासना करें, शनिदेव का मंदिर जाए शनिवार को, और सरसों का तेल का दिया पीपल के पेड़ के नीचे हर शनिवार को लगाने से इनको शुभ फल मिलेगा। कुल मिला के वृषभ मिथुन राशि वालों के लिए ये जो पिछला जो तीन साल इन्होंने बिताया उससे बेहतर रहेगा आने वाला अभी तीन साल जो कुंभ राशि में शनि गोचर करेंगे। कुंभ राशि में अपना अगला राशि है कर्क राशि। देखिए कर्क राशि वालों के लिए अभी तक का शनि सप्तम में थे, अच्छा था, लेकिन शनिदेव का गोचर अभी कुंभ मकर राशि से कुंभ राशि में होने के वजह से उनको ढैया का फल मिलेगा। ढैया उनको चालू हुआ है, उसके वजह से कामकाज में परेशानी, पैसे पानी को लेके तंगी, कामकाज में नौकरों की वजह से परेशानी, अड़ोस पड़ोस के लोगों की वजह से परेशानी, और तबीयत पे गलत असर मिलना, और जो इनका वाणी है बोलना, उससे वो बोलेंगे कुछ लोग उसका मतलब और कुछ निकालेंगे, तो अपने वाणी को सोच समझ के बोलना जरूरी है। कामकाज पे नियंत्रण रख के, कामकाज पे ध्यान रख के चलना जरूरी है। बाकी गाड़ी वाहन वगैरह सोच समझ के चलाना चाहिए कर्क राशि वालों ने, उनके लिए थोड़ा सा गाड़ी अगर सावधानी बरत के असावधानी से अगर गाड़ी चलाएंगे तो उनको परेशानी होने का पूरा योग बनता है। अगला है अपना सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए देखिए अभी तक का शनि का बल था, शनिदेव छठे में थे, अभी सप्तम में जा रहे हैं, तो शनिदेव छठे में थे तो राजयोग जैसा उनको फल था, हालांकि थोड़े बहुत न्यूनताएं कमी थी उसमें, लेकिन अच्छा रहेगा फल कुल मिला के उनके लिए, क्योंकि शनि सप्तम में जाने से दिग्बली होते हैं, उनको अच्छा योग मिलता है और उचो उनको पार्टनरशिप्स हो गया, लाइफ पार्टनर्स होएगा, ज़्यादा उनको कोऑपरेशन मिलेगा, उनके काम जो नहीं बन रहे थे वो बनना शुरू होएगा। हालांकि जो लीगल केसेस में थोड़े फंसे हुए थे, थोड़े बहुत जो सिंह राशि वाले लोग हैं, वो लीगल केसेस से थोड़ा सा उनको रिलीफ मिलते दिखाई देगा अभी। लेकिन कामकाज के अंदर नए आयाम मिलेंगे। पिता के स्वास्थ्य को लेके परेशान हो सकते हैं, पिता के स्वास्थ्य पे ध्यान देना जरूर रहेगा सिंह राशि वालों के लिए। बाकी बॉस के साथ अच्छे रिश्ते बना के चलने ज़रूरी हैं, अड़ोस पड़ोस के लोगों के साथ भी थोड़ा सा सामंजस्य बना के चलाएंगे तो अच्छा है सिंह राशि। अगला है देखिए कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए देखिए पंचम में शनि था, पंचम में शनि उनको काफ़ी मानसिक और इमोशनल लेवल पे, भावनात्मक लेवल पे, मानसिक लेवल पे उनको बहुत परेशानियां झेलना पड़ा कन्या राशि वालों को। जो विद्यार्थी थे उनके लिए अच्छा था, लेकिन जो कामकाज करने वाले जो बड़े लोग हैं, जिनका व्यवसाय है, जिनका अपना कामकाज है या किधर प्रोफेशनली काम करते हैं, उनके लिए बहुत दिक्कत वाला था ये साल।
और मन में बहुत द्वंद्व था, यानी ये करे ये नहीं करे, ये ऐसा करे ये वैसा करे, और उन्होंने अभी तक का जो काम अच्छे तरीके से करने का सोचा वो काम भी काफ़ी बिगड़ गए पंचम के शनि की वजह से। लेकिन अभी छठे का शनि बहुत अच्छा फल देगा उनको, उनको जो काम नहीं बन रहे वो काम बनेंगे और विरोधी पक्ष उनके पराजित होंगे, विरोधी पक्ष पे वो विजयी पाएंगे। और जहाँ जहाँ पे उन्होंने सोचा था भाई ये हमसे ये काम नहीं हो पा रहा अभी पिछले तीन साल में, वो सारा काम अनायास होते दिखाई देंगे कन्या राशि वालों के लिए। हालांकि लेकिन इसमें एक थोड़ा सा कन्या राशि वाले ध्यान देना है, अपने तबीयत पे थोड़ा ध्यान देना है, पेट संबंधी चीज़ों में ध्यान देना है। जिन कन्या राशि वालों को क्रॉनिक पेट का और सर का प्रॉब्लम है उनको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। और इसके ऊपर कैसा, जो वाहन चलाते हैं, बच्चे हो गए बड़े हो गए, जो भी कन्या राशि वाले हैं, उन्होंने स्पेशली वाहन बहुत सोच समझ के चलाना चाहिए। खास करके वो भी अभी जो दो महीने अप्रैल और सॉरी मई और जो जून का महीना है, इसमें वाहन बहुत सोच समझ के चलाना चाहिए कन्या राशि वालों ने। छोटा मोटा चोट लगने का योग बनता है और कोई भी छोट छोटे मोटे जो झमेले हैं, फसाद या झगड़े हैं, उसमें उलझे नहीं तो बेहतर रहेगा। देखिए कन्या राशि वालों के लिए ढाई साल बहुत अच्छा जाने वाला है। जो उन्होंने सोच के रखा है काम, जो बाकी पेंडिंग है, वो सारे काम वो बिना बनते दिखाई देता है और ये ढाई साल के अंदर वो काफ़ी कुछ अच्छा मकाम हासिल करेंगे अपने जीवन में। अगला है अपना तुला राशि। देखिए तुला राशि में कैसा, केतु ऑलरेडी गोचर कर रहे हैं और राहु सप्तम में है और उसके ऊपर शनि की दृष्टि है, तो इससे क्या तुला राशि वालों के लिए अभी ढैया का जो इफेक्ट चल रहा था, ढैया का जो उनको परिणाम मिल रहा था, वो ढैया तो उनको पार हो गया, लेकिन पंचम का शनि है, लेकिन स्वग्रही शनि है, योगकारक शनि तुला राशि के लिए, फिर भी थोड़ा बहुत कमियों के साथ ही मिलेगा, क्योंकि राहु के ऊपर शनि की दृष्टि है, तो पार्टनर के पार्टनरशिप में प्रॉब्लम्स आना, पार्टनर को लेके प्रॉब्लम होना, या घर में पत्नी है या पति है उन उनके तबीयत के ऊपर असर होना, उनके तबीयत के वजह से ये परेशान होने का योग बनता, या फिर छोटी छोटी बातों पे कलह होना, परेशानी होने का योग बनता है तुला राशि वालों को। कन्या ये तुला राशि वालों का शनि पंचम में गोचर होने से जो विद्यार्थी पढ़ाई कर रहे हैं, जो पढ़ाई बड़े बड़े पदवी के लिए या फिर अच्छे पढ़ाई, अच्छा पदवी पास M P S C U P S C पास करने का सोच रहे हैं, उनके लिए अच्छा रहेगा ये साल तुला राशि वालों के लिए। जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके लिए भी अच्छा रहेगा, बशर्ते अपना थोड़ा सा तबीयत पे थोड़ा सा ध्यान देना जरूरी है, अपने गुस्से पे नियंत्रण रखना जरूरी है, जिद कम करे तुला राशि वाले तो अच्छा रहेगा। अगला है अपना वृश्चिक राशि। देखिए वृश्चिक राशि वालों के लिए ये शनि का जो गोचर है मिला जुला रहेगा। और जिनके प्रॉपर्टीज़ नहीं बन रहे उनके प्रॉपर्टीज़ बनेंगे, जिनको प्रॉपर्टीज़ बेचना है खरीदना है वो योग बनेंगे। और जिनको समझो पुश्तैनी कुछ खेती है या ज़मीन है कुछ बेचना है या कुछ करना है तो उससे भी उनको, उससे उनको मुनाफा फ़ायदा होगा ज़मीन को लेके। वृश्चिक राशि वालों को ये साल ढैया का भी इफेक्ट मिलेगा। ढैया का भी उनको थोड़ा सा शनिदेव का मकर राशि से कुंभ राशि में प्रवेश होने की वजह से ढैया का फल मिलने का योग बन रहा है को वृश्चिक राशि वाले। तो उसके वजह से काम काज में थोड़ा सा परेशानी, पैसे पानी में थोड़ा तंगी, थोड़ा सा अपना आलस होना, ये सारे योग बनता है ढैया के चलते। लेकिन अपने घर में गोचर होने की वजह से, पंचम में गुरु होने के वजह से वृश्चिक राशि वालों के लिए वो उतना बुरा इफेक्ट नहीं मिलेगा जितना मिलना है। लेकिन काम जो बनने रहे वो बनेंगे। इसमें थोड़ा सा आलस बढ़ने का योग बनता है वृश्चिक राशि, आज नहीं कल करेंगे परसों करेंगे, आलस को दूर करके चलना है और अपने तबीयत पे खास करके ध्यान देना है। वाहन सोच समझ के चलाना है वृश्चिक राशि वालों ने। ढैया का इफेक्ट होने के राहु के ऊपर दृष्टि होने से वाहन से दुर्घटना, वाद विवाद से बचना है वृश्चिक राशि वाले। और वृश्चिक राशि वालों के लिए ये साल जो शनि का गोचर है अच्छा रहेगा, क्योंकि शनि वक्री हो जाएंगे तो शनि का जो ढैया का इफेक्ट वो थोड़ा कम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन कुल मिला के वृश्चिक राशि वालों के लिए मिला जुला फल मिलेगा। अगला है अपना धनु राशि। देखिए धनु राशि वालों के लिए अभी शनि का जो साढ़े साती चल रहा था यहाँ से मुक्त हो गए हैं। हालांकि जुलाई के बाद शनि वक्री होकर फिर से मकर राशि में आएंगे तो थोड़ा सा उनको परेशानी दिखाई देता है 12 जुलाई के बाद, लेकिन वो वक्री होने से उतना उसका प्रबल मारक फल नहीं रहेगा जितना उसका मार्गी फल का रहता है। लेकिन वृश्चिक राशि वालों के लिए ये जो शनि का गोचर है, जो कुंभ राशि में आएंगे शनिदेव, उसका उनको बहुत अच्छा फल मिलेगा, अच्छा नेतृत्व करने का योग मिलेगा और जो काम वो कर नहीं पा रहे वो सारे काम उनके पूरे होते दिखाई दे रहे हैं। और इन सब इसके ऊपर कैसा है, वृश्चिक राशि वालों को शनि का गोचर अच्छा होना, गुरु का गोचर अच्छा होने की वजह से जिन जिन नौ नौ जो जो लोग हैं जो शादी के तैयार हैं शादी के लिए, उन लोग को शादी होने का योग बनता है। और जिनको संतान प्राप्ति का योग नहीं बन पा रहा अभी तक का, संतान प्राप्ति का योग बन रहा है, प्रमोशन मिलेगा, नए काम शुरू करेंगे, नया आयाम मिलेगा, नया मकान भूमि भवन खरीदने का योग बनता है वृश्चिक राशि वालों के लिए। बशर्ते आलस को छोड़ना है और काम को वो टाइम पे पूरा करेंगे, जिस टाइम पे करना वो टाइम पे करेंगे तो वृश्चिक राशि के लिए हर चीज़ उनको मिलेगा। अगला है अपना धनु राशि। देखिए धनु राशि वालों के लिए बहुत अच्छी खबर है। शनिदेव मकर राशि से निकलकर अभी कुंभ राशि में प्रवेश कर चुके हैं, कर चुके हैं। कुंभ राशि में प्रवेश करने की वजह से धनु राशि वालों को साढ़े साती यहाँ से समाप्त हो चुका है। उनके सारे काम बनेंगे, उनके जो भी उन्होंने काम सोच के रखा था वो सारे काम अभी पूरे होंगे। हालांकि ये साढ़े सात साल में बहुत परेशानी उन्होंने झेला है धनु राशि वाले, तो अभी ये साढ़े साती का इनको समाप्त होने की वजह से उनके सारे काम बनते दिखाई देते हैं। नया प्रमोशन मिलेगा, जिनकी शादी नहीं उनकी शादी होगी, प्रॉपर्टी लेने का योग बनता है, नेतृत्व करने का योग बनता है। और जो जो इनके तकलीफ थे, यानी शरीर को लेके, स्वास्थ्य को लेके, आर्थिक को लेके, पैसे को ले, ये सारे चीज़ें इनको यहाँ से अच्छा बेहतर होते दिखाई देता है। और ये धनु राशि वालों के लिए कैसा है, थोड़ा सा राहु का पंचम में गोचर होना, थोड़ा सा परेशानी, क्योंकि उसके ऊपर शनि की दृष्टि है राहु के ऊपर, तो मानसिक तरीके से थोड़ा सा परेशान होना। जो धनुराशि के बच्चे पढ़ाई करते हैं उनका कंसंट्रेशन खराब होना या पढ़ाई के अंदर फोकस नहीं होने का योग बनता है। और जो पेट संबंधी परेशानी झेल रहे हैं धनुराशि वाले, जो भी छोटे मोटे जो रोगी हैं, उनको ये रोग बढ़ते दिखाई देता है, पेट संबंधी, एसिडिटी संबंधी। बाकी धनुराशि इन टोटल धनुराशि वालों के लिए ये जो गोचर है मकर राशि से कुंभ राशि में जो शनिदेव प्रवेश किए हैं, इसका फल बहुत अच्छा मिलेगा। सारे उनके मनोकामना पूर्ण होंगे। जो जो ये मकाम हासिल करना चाहते थे पिछले साढ़े सात में, ये सारे चीज़ें ये ढाई साल में हासिल करेंगे। अगला है अपना मकर राशि। देखिए, मकर राशि वालों को अभी पाँच साल से पिछले साढ़े सात ही भुगत रहे हैं। अभी ये शनि का गोचर कुंभ राशि में जो हुआ है, ये अपना आखिरी ढाई साल है मकर राशि वालों के लिए। हालांकि आखिरी जो मकर राशि का जो शनि का जो गोचर है, तो वो उतना उनको डैमेजिंग रहे नहीं रहेगा जितना अभी तक का था। अभी तक का उनको पैसे का परेशानी हो गया, स्वास्थ्य को लेके परेशानी हो गया, पति के स्वास्थ्य को परेशानी हो गया, घर में तनाव हो गया, कामकाज में तनाव, ये सारे चीज़ें उनको थे। लेकिन अभी थोड़ा सा धनुराशि कुंभ राशि में जो शनिदेव का गोचर चल रहा है मकर राशि वालों के लिए अच्छा फल रहेगा, पैसे पाने का बंदोबस्त अच्छा रहेगा, भूमि मकान संबंधित थोड़ा सा कमियों के साथ सुख मिलेगा और माता के स्वास्थ्य को थोड़ा सा हानि हो सकता है मकर राशि वालों के। और कुंभ कुंभ राशि में शनिदेव का गोचर होने की वजह से जिनको मकर राशि वालों को जिन पे घुटने में दर्द है या पुराने जो बीमारी से ग्रसित है, उनको थोड़ा सा परेशानी बढ़ने का योग बनता। बाकी जो कामकाज वाले हैं, बिजनेस में हैं और प्रोफेशन में हैं, उनके लिए बहुत अच्छा योग बनता, पैसे का आगमन आगमन होगा और अच्छा जो अच्छी चीज़ें खरीदना चाहते हैं या अच्छा मकान, भूमि मकान सामान सब खरीदना चाहते हैं, उनके लिए भी कुंभ राशि का जो गोचर मकर राशि वालों के लिए अच्छा रहेगा। इसमें एक बात कैसा है, जो भी देखो अभी कैसा है, कुंभ राशि में एक शनि का गोचर होने की वजह से क्या हो गया, धनु राशि वालों को साढ़े साती छूट गया, मकर राशि वालों को आखिरी चरण है और कुंभ राशि वालों को बीच का चरण है और सिंह जो मीन राशि वाले जो आएँगे, मीन राशि वाले को अभी चालू होगा, ये हम बात करेंगे आगे। ये मकर राशि वालों के लिए था। कुंभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा शनि का गोचर? देखो, शनिदेव बारहवां राशि छोड़कर मकर राशि छोड़कर अपने राशि में एंटर कर चुके हैं, आ चुके, प्रवेश कर चुके हैं। तो लगन में कुंभ राशि के प्रवेश मूल त्रिकोण में, उनके मूल त्रिकोण राशि में कुंभ राशि में शनिदेव का आगमन हुआ है, तो इससे उनका स्वास्थ्य अच्छा होगा। थोड़ा सा कामकाज को लेकर परेशानी रहेगा। देखो अभी शनिदेव का कैसा रहता है, शनिदेव शास्त्रों में बोला गया दुखप्रद ग्रह करके, दुख, दुखप्रद, न्याय करता जरूर है लेकिन दुखप्रदा, दुखप्रद जहां जहां शनिदेव देखेंगे वहां पे दुख देते हैं, कमियां देंगे, न्यूनता देंगे। तो उसी लिए बारह राशियों में बोलते समय बहुत कम राशियों के लिए मैं कुछ बहुत अच्छा बोलूंगा, लेकिन ज़्यादातर राशियों के लिए थोड़ा सा आपको नेगेटिव पॉइंट्स, कष्टकर पॉइंट ज़्यादा बताऊंगा, क्योंकि शनिदेव कष्टकारक ग्रह ही हैं, कष्ट देते हैं, परेशानी देते हैं। तो उसका निजात पाने के लिए हमको शनिदेव की पूजा करना है, हनुमान जी की सेवा करना है, भोलेनाथ की पूजा करना है। ये हम आगे चल के इस एपिसोड में कवर करेंगे। लेकिन अभी कुंभ राशि वालों के लिए जानकारी ये है कि शनिदेव का गो-, गोचर अपने ही राशि में, कुंभ राशि में होने से उनको कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा रहेगा। जो कामकाज नहीं बन रहे थे अभी तक का, जो अनाप शनाप खर्चे लगे पड़े थे, वो खर्चों में कमी होगी और कामकाज नहीं बनेंगे, कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा, हेल्थ अच्छा होगा, धनागम का स्रोत अच्छा बनेगा। ये साल पैसे कमाई वगैरह जो कमाना चाहते हैं बिजनेस में, प्रोफेशन में, उनको अच्छा रहेगा। प्रोफेशनली जो काम करते हैं ऑफिस में वगैरह, उनको प्रमोशन मिलने के योग बनते हैं। बॉस के साथ अच्छे रिश्ते बना के चलने का बिल्कुल कोशिश करें कुंभ राशि वाले, नहीं तो बिगड़ सकते रिश्ते उनके साथ। लाइफ पार्टनर हो गया, अपने बिजनेस पार्टनर हो गया, उनके साथ एक सामंजस्य बना के चले। पति या पत्नी जो भी हैं लाइफ पार्टनर, उनका अपना तबीयत पे ध्यान देना जरूरी है, अपने लाइफ पार्टनर के तबीयत पे ध्यान देना जरूरी है, थोड़ा सा टाइम देना जरूरी है, केयरिंग करना जरूरी है कुंभ राशि में, तो पति पत्नी के बीच में मतभेद बढ़ने का योग बनता है। और ये बीच का अब गोचर है शनिदेव का कुंभ राशि वालों के लिए, तो उनको ज़्यादा अपने पे बात लेंगे, यानी कुछ बोल दिया कुछ भी है, ईगोसेंट्रिक बन जाएगा। ईगोसेंट्रिक नहीं बनना है कुंभ राशि वाले, जो जैसा है उसे सरलता से लेना है तो उसको अच्छा रहेगा उनके लिए। देखिए अगला देखते हैं आखिर राशि अपना मीन राशि। मीन राशि के लिए अभी तक का शनिदेव ग्यारहवें स्थान में गोचर कर रहे थे, अभी ग्यारहवें स्थान से बारहवें स्थान में आएंगे कुंभ राशि में, तो अपने ही घर में कुंभ राशि में आने से मीन राशि वालों को आ, अभी से साढ़े सात ही चालू हो चुका है, चालू हो गया है। तो साढ़े सात मीन राशि वाले सारे सावधान हो जाना है। शनिवार के दिन आपने थोड़ा सा पूजा पाठ ज़्यादा करना है, शनिवार के दिन दान धर्म करना है, शनिवार के दिन मंदिर जाना है शनिदेव के, शनिवार के दिन आपने हनुमान जी का उपासना पूजा पाठ ज़्यादा करना है, ताकि आपको शनिदेव का जो साढ़े साती हुआ इसके चलते जो गोचर का फल है ये आपको कम से कम बुरा असर करे।
देखिए, इसमें कैसा है, मिथुन राशि वालों को शनि का जो गोचर है कुंभ राशि में, ये नया खर्चा लेकर आएगा। भ्रमण भ्रमण कर भ्रमण करेंगे, अरे घूमेंगे, कामकाज के सिलसिले में घूमेंगे, बिजनेस के सिलसिले में घूमेंगे, दस जगह घूमने का योग बनता है आपको मीन राशि वालों को। और खास करके अगर कोई कोर्ट केस का ये वो चल रहा है तो उससे भी आपको रिलीफ मिलते दिखाई दे रहा है शनिदेव के साढ़े साती के इफेक्ट के चलते, शनिदेव के प्रभाव के चलते। जो आपके संगत न्याय संगत है वो आपको बिल्कुल आपको मिलेगा शनिदेव की कृपा के वजह से। और मीन राशि वालों को खर्चे होंगे, नया कुछ करने का खर्चा हो सकता है, गाड़ी, मकान, भूमि संबंधित खर्चा करने का योग बनता है। और मीन राशि वाले गाड़ी सोच समझ के, बहुत गाड़ी सोच समझ के चलाना है, छोटा मोटा एक्सीडेंट्स होने का योग बनता है मीन राशि वालों को। और मीन राशि वालों को साढ़े सात ही अभी चालू होने के वजह से उनको पाँव में तकलीफ होना, नौकर लोगों से परेशानी होना, अड़ोस पड़ोस के लोगों से परेशानी होने का योग बनता है। हालांकि मीन राशि वालों को अपने वाणी पे अंकुश बना के चलना है, बात करना है, सोच समझ के चलना है, नहीं तो उनका जो इमेज है, उनका जो छवि है लोगों के बीच में खराब हो सकता है। बोलना कुछ चाहते हैं, बोल कुछ और जाएंगे, उससे उनका इमेज खराब हो सकता है मीन राशि वालों के लिए। तो कुल मिला के मीन राशि वालों को थोड़ा सा गाड़ी समझ के चलाना, संभल के चलाना, अपने खर्चों पे नियंत्रण रखना और जो घूमने फिरने का जो उनका जो योग बन रहा है उसको थोड़ा सा सफल कर कर बराबर व्यवस्थित प्लान करें अपने अपना जो प्रवास है, नहीं तो आपके निरर्थक वेस्ट बिल्कुल यूजलेस प्रवास होंगे, तो उस पर ध्यान रख के चल रहा है आपने। तो दर्शकों, ये था अपना बारह राशि वालों के लिए शनिदेव का गोचर फल। लेकिन एक बात अभी जान लेते हैं, देखिए शनिदेव कर्माधिपति है, दंडाधिपति, न्यायाधिपति और कलयुग के एक आप ऐसे बोल सकते हैं पुलिस कमिश्नर बोल सकते हैं शनिदेव को। न्याय वो करते हैं, कौन से जीव को क्या फल देना है, क्या देना है। तो इस बीच में कैसा है, शनिदेव को हमने कैसे मनाना है। देखो, शनिदेव को मनाने के लिए धर्म में चले, माता पिता का सेवा करे, गुरुजनों को मान सम्मान करे, जो गरीब हैं, जो हमसे नीचे है, उन पे उन पे थोड़ा सा इज्जत दे के उनको थोड़ा सा दया दृष्टि से देखना शुरू करें। और जो अपंग हैं, जो हमारे से बहुत नीच नीचे हैं, यानी जो शारीरिक तरीके से अच्छे नहीं हैं या जो वो दिव्यांग हैं, उन पे थोड़ा सा दान धर्म करना, उनका सेवा करना, ये करना अच्छा रहेगा। और शनिदेव को खुश करने के लिए हनुमान जी का सेवा सबसे श्रेष्ठ है। हनुमान चालीसा पढ़ें, बजरंग बाण का पाठ करें और सुंदरकांड का अत्युत्तम रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए। और शनिदेव को जो प्रसन्न करना चाहते हैं वो अपने गुरुजनों का, अपने माता पिता का मान सम्मान करे, गाय, काले गाय की सेवा करे, काले कुत्ते को रोटी डालें, तो इससे शनिदेव अत्यंत जल्दी प्रसन्न होते हैं। और ये भी नहीं हो सकता, जिनको कुछ नहीं हो सकता वो क्या करें, आटा और थोड़ा सा ये जो गेहूं का आटा रहता है और शक्कर मिला ले, दोनों मिला के चींटियों को डालें, इससे शनिदेव बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। तो दर्शकों, ये था अपना बारह राशियों के लिए शनिदेव का मकर राशि से कुंभ राशि में प्रवेश जो हुआ उसका गोचर का फल। तो दर्शकों, आज के लिए इतना ही है। नमस्कार। बेशक सभी का किस्मत एक जैसा नहीं होता है, लेकिन एक टैरो कार्ड किस्मत बदलने में सहायक हो सकता है। एक सही मार्गदर्शन हमारे भविष्य को उज्जवल बना सकता है। जानिए ओशो टैरो कार्ड के द्वारा KISAMAT CONNECTION और ओशो टैरो कार्ड के मार्गदर्शन मेरे द्वारा सिर्फ और सिर्फ INBCN NEWS channel पर।